राजधानी भूपाल में गणेश विसरजन के दुरान खटालपो तलाप पर बड़ा हादसा हो गया दोनावों पर सवार गणेश प्रतिमा विसरजन कन्नी गए ग्यारा लोगों की टूबने से मौत हो गई साथ लोगों को बचा लिया गया है जबकि कुछ लोग अब भी लाप पता है घटना रात साड़े तीन बजे की बताय जा रही है खाथसे की पीछे बड़ी प्रिशास निकला परवाही सामने आई है घटना की मजिस्ट्रिल जाच की आदेश दिये गए हैं भुपाल के पिपलाने इस्थित सोख वाटर इलाके की लोग देरात खटालपुरा तालाब में गणेश प्रतिमा का विसरजन करने पहुचे थे दो नावों पर 19 लोग सबार होकर भारी भरकम गणेश प्रतिमा को लेकर तालाब में उतरे थे तालाब में बाढ़ का पानी था बताया जा रहा है कि लोग दोनों नावों को आपस में जोड़ कर तालाब के भीतर गए थे प्रतीमा का विसरजन करने के दरान संतुलन बिगड़ा और नाव डूब गई इस वक्त नगर निगम के दो गोता खोरों को छोड़ कर कोई भी प्रिशासनिक अमला वहां मौजूद नहीं था ना ही लोगों ने लाइव जैकेट पहन रखी थी घटा के बाद मुख्यमंत्री कमलाथ ने मजिस्ट्रिल जाज के आदेश दिये हैं कि मंत्री ने कहा कि दुख की इस घड़ी में हर पीडित परिवार के साथ राज्य सरकार खड़ी है प्रत्येक मुन तक के परिजनों को चार-चार लाक रुपे मुआवज़ा देने की घोशना की गई है कमलाथ ने साफ किया कि जिसकी भीला पर भाही सामनी आएगी उसे बक्षा नहीं जाएगा गणिश विसरजन के वक्त भूपाल में हुए हाथ से में सुबस साड़े चार बजे ग्यारा युवकों की ताला में डूब जाने की दुखड घटना हो गई है इस घटना में युवक नाव में बैट कर विसरजन करने गए थे और 17 लोगों में से 11 लोग डूप गए जिन में सी 6 को बचाली आ गया है गणिश ये की प्रतिमा विसरजित करने के दुरान नाव अन्बैलेंस हुई और ये दुखड घटना करम हो गया देखें इस दुखड घटना करम का लाइब वीडियो अब वो तेड़ी मूर्ती गिरी है जबकि मूर्ती एकदम 90 डिगरी पे गिरना चीए वो देखें तेड़ी गिरी है एक नाव हिस्सा पानी से भर गया सारे लड़के इस साइड आ गए तो वो नाव पूरी की पूरी पुरी पलेट गए तो क्या मैं वीडियो इसका बना रहा था फिर जब मेरी नजर गई लड़कों पे लड़के पूरी नाव पलेट गई ये देखें हलका सा एक हिस्सा आप पूर अपडेट्स